Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the idea of satyagraha. Satyagraha के आइडिया को हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, लास्ट जिस नोट पे हमने चीजों को कंक्लूड किया था कि First World War के कारण इंडियन नेशनल मूवमेंट की में ये इंपैक्ट आया कि लोग एकजुट हो रहे थे, लोग परेशान थे ब्रिटिशर्स से, लेकिन कुछ हाथ लग नहीं रहा था। और उस स्थिति में, ठीक है, एट दैट टाइम क्या होता है, एक नए लीडर इमर्ज होते हैं और एक नए मोड ऑफ स्ट्रगल के साथ में। वो नए लीडर थे महात्मा गांधी, और जो नया मोड ऑफ स्ट्रगल था वो था सत्याग्रह। सत्याग्रह का आइडिया बेसिकली है क्या, what is the philosophy of satyagraha, explain satyagraha. किसी भी तरह से क्वेश्चन आता है, अगर सत्याग्रह को पूछा जाता है तो मैं आपसे वादा करता हूं कि इस वीडियो को देखो पूरा और आपको सत्याग्रह अच्छे से समझ में आ जाएगा कि सत्याग्रह का आइडिया आखिरकार है क्या, किस चीज पे वो बेस्ड है। ठीक है, तो आइडिया ऑफ सत्याग्रह जो है वो हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल जो है इसे जरूर ज्वाइन कर लेना, सारे नोट्स आपको वहां मिल जाएंगे, हम वन टू वन कनेक्टेड रहेंगे, मैं आपको मैसेजेस सारे पहुंचा पाऊंगा, आपको ये पता रहेगा कि कब कौन सा सेशन आने वाला है। साथ ही साथ आप Unacademy ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको बहुत सारे एक्साइटिंग फीचर्स मिल जाएंगे, एब्सोल्युटली फ्री मिलेंगे, जैसे स्पेशल क्लास होती है, क्विज होती है और बहुत सारे स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं। इन सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code DIGRAJ Digraj. ठीक है, तो अब सत्याग्रह के आइडिया की अगर हम बात करते हैं ना, तो Mahatma Gandhi return to India in January 1915। समझ लो, मैंने आपको थीम में भी यही समझाया था। क्या समझाया था थीम जब बताने की बात बोल रहा था मैं कि इंडियन नेशनल मूवमेंट वाला ये जो चैप्टर है nationalism in india, तो ये बेसिकली इंडियन नेशनल मूवमेंट के उस फेज को बताता है जिसे हम गांधीयन फेज कहते हैं कि हाँ, गांधी जी के बाद में इंडियन नेशनल मूवमेंट किस दिशा में दौड़ लगा रहा है। ठीक है, तो बेसिकली ये उसी चीज को यहाँ पे क्या बताया गया है, बताया गया है, डिस्कस किया गया है। तो जैसे ही महात्मा गांधी इंडिया वापस आते हैं जनवरी 1915 में, कहां गए थे सर? साउथ अफ्रीका गए थे पढ़ने और अपना काम करने। He was a lawyer. ठीक है, तो वो जब वहां से लौटते हैं ना, वहां से लौटते हैं तो वहां से वो खाली हाथ नहीं आते। ऐसे नहीं था बाहर विदेश से कोई आ रहा है तो बहुत सारा सामान लेके आ रहा है, बच्चों के लिए पिंड खजूर लेके आ रहे हैं। तो महात्मा गांधी वहां से जब आए थे ना, तो महात्मा गांधी अपने साथ एक आइडिया लेके आए थे, and the idea of the and the idea was satyagraha. Satyagraha का आइडिया लेके आए थे, which was a tried and tested, ठीक है, successfully tried and tested experiment against the racist regime in South Africa. South Africa में भी देखो परेशानियां कहीं कम नहीं होती, पता है, जीवन है तो संघर्ष है। तो आप जैसे देखेंगे वहां पे भी क्या था, वहां रेसिस्ट रिजीम था, ब्लैक्स और व्हाइट्स और कलर्ड्स के बीच में बहुत ज्यादा क्या होता था, नस्ल भेद होता था। ठीक है, नस्ल भेद होता था। तो उस नस्ल भेद के अगेंस्ट में महात्मा गांधी ने वहां पे भी आवाज उठाई। आवाज ऐसे नहीं उठाई कि अपने पास जो डंडा था उससे पीट पाट दिया लोगों को, ठीक है, उन्होंने सत्याग्रह का प्रिंसिपल वहां अप्लाई किया था और उस tried and tested successful idea को उन्होंने इंडियन नेशनल मूवमेंट में इंप्लीमेंट करने का सोचा। ठीक है, तो ही He fought the racist regime in South Africa, Africa with a novel method of mass agitation. ठीक है, what is the idea of Satyagraha? तो आखिरकार सत्याग्रह का आइडिया है क्या? तो देखो, सत्य प्लस आग्रह। सत्य समझते हैं ना आप, सत्य क्या है? सत्य मतलब ट्रुथ, और आग्रह मतलब टू होल्ड फर्म। आग्रह निमंत्रण देना किसी भी चीज को, किसी भी चीज पे क्या करना, आप मजबूत खड़े रहना। तो यहां पे सत्याग्रह बेसिकली जो आइडिया है, तो Satyagraha is the idea that emphasized on the power of truth and the need to search for truth. Satyagraha इस आइडिया पर बेस्ड है, किस चीज पर? कि सच जो है वो उसे आप, मतलब सच कितना ही दबा लो लेकिन सच का प्रकाश ऐसा रहता है ना कि वो बाहर निकल के आता ही आता है। तो यहां पे सत्याग्रह जो है, तो the idea of Satyagraha emphasize the power of truth and the need for search and the need to search for the truth, की you are required to do nothing, आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, प्रोटेस्ट करना है किसी के अगेंस्ट में, आपको ब्रिटिशर्स से आजादी चाहिए, आपको अपनी परेशानियों से मुक्ति चाहिए। सीधा सा समाधान एक ये है कि आप सच का रास्ता पकड़े रखो बस, ठीक है। That was the simple basic philosophy of Satyagraha. और समझते हैं अच्छे से कि फिलोसॉफी आखिरकार क्या कहती है। तो what is the philosophy of Satyagraha? Satyagraha की फिलोसॉफी देखो, ये जो इस पे जो भी लिखा है, बुक में जो भी लिखा है उसको एक तरफ ताक पे रख दो, मेरी बात सुनो। सत्याग्रह की फिलोसॉफी में महात्मा गांधी सीधी सी बात ये कहते हैं कि आपके साथ कोई गलत कर रहा है ना, अगर करने दो उसे गलत, ठीक है, कितना गलत करेगा, अगर आप सही हो, ठीक है, if the cause is true, ठीक है, अगर आप सही हो, आप सही के लिए खड़े हो, आप सही बोल रहे हो ना, ठीक है, then you are not required to use the force और वायलेंस, ठीक है, मतलब आपको तब हिंसा की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको लड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी किसी से। अगर आप सही हो तो आपको क्या करना है, अपने मन में उस बात को रखना है कि आप सही हो, और आपको सामने वाले को यह चेताना है, चेताना इन द सेंस क्या है कि सामने वाले को यह एहसास दिलवाना है कि भाई तुम गलत कर रहे हो क्योंकि मैं सही हूं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, if the cause was true, if the struggle was against injustice, ठीक है, then physical force was not necessary to fight the oppressor. मतलब अगर आप सच के लिए खड़े हो, आप इनजस्टिस के अगेंस्ट खड़े हो, तो आपको फिर फिजिकल फोर्स की जरूरत नहीं है। सत्याग्रह का आइडिया मैं एक मतलब पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं, ठीक है। महात्मा गांधी को लेकर हमारे देश में देश विभाजित है, विभाजित ऐसा कुछ लोगों को लगता है कि ही his ideas were not so effective, ठीक है, हैशटैग ओपिनियंस, मैं अपने पर्सनल ओपिनियंस बता रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, I am not imposing anything on you, बाकी मैं आपको एक बता रहा हूं चीज। तो महात्मा गांधी को लेकर देश विभाजित है कि उनका मोड ऑफ स्ट्रगल सही नहीं था, ये हो जाता वो हो जाता, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले बहुत सारे आ जाते हैं। एक चीज मैं आपको बताता हूं, ठीक है, महात्मा गांधी को आप जब पढ़ते हैं ना, महात्मा गांधी को जब आप पढ़ते हैं तो अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही है तो वो चीज गलत नहीं है, वो चीज आपको समझ नहीं आ रही है उसे एक्सेप्ट कर लो, सिंपल सी चीज है। सत्याग्रह का आइडिया यहाँ पे पढ़ने में कभी कभी ऐसा लग सकता है, ऐसा थोड़ी ना होता सर, रियल वर्ल्ड में रियलिस्टिक होना पड़ेगा आपको बहुत ज्यादा, ऐसे हम किसी को मनाने की कोशिश करेंगे तो कोई भी अपना इंटरेस्ट थोड़ी ना होता है, मतलब अपने इंटरेस्ट को थोड़ी ना पिट-, पिटवा के एक तरह से, अ, हमारी बात मान लेगा या फिर इन्फ्लुएंस हो जाएगा। लेकिन ये बात फैक्ट है। फैक्ट कैसे है, मैं अपना, अ, जैसे एक चीज वो आपके साथ शेयर करता हूँ। तो क्या होता है ना कि अगर आप सही हो ना तो आपको रात में नींद आती है बहुत अच्छी, अगर आप गलत हो तो आपका मन जानता है, आप दुनिया को बेवकूफ बना सकते हो लेकिन आपका मन जानता है कि आप सही हो या गलत हो। समझ रहे हो मेरी बात को? तो उस तरह से ऑपरेसर को आपको क्या करना है, अगर आ-, आपके साथ कोई अत्याचार कर रहा है सत्याग्रह की फिलोसफी के हिसाब से, तो आपको अत्याचारी से लड़ना नहीं है, उसके अगेंस्ट में कुछ जाके बोलना नहीं है, ठीक है, मारपीट नहीं करना है। क्या करना है, अगर आप सही हो, if the cause was true, if the struggle was against injustice, then physical force was not necessary to fight the oppressor, ठीक है, विदाउट सीकिंग एनी वेनेगेंस, ठीक है, वेनेगेंस मतलब प्रतिशोध, मतलब आपको उससे बदला भी नहीं लेना है, ठीक है, नेकी कर दरिया में डाल, समझ रहे हो मेरी बात को, नेकी करो दरिया में डालो, किसी से बदले की भावना मत रखो, सत्याग्रह के आइडिया कहता है। विदाउट सीकिंग वेनेगेंस और बीइंग एग्रेसिव, एग्रेसिव भी नहीं होना है, चिल रहो, ठीक है, विदाउट सीकिंग वेनेगेंस और being aggressive the satyagrahi could win the battle through non violence, ठीक है। तो सत्याग्रह का आइडिया ये कहता है कि आपको जीतने के लिए हथियार नहीं उठाना है, आपको एग्रेसिव नहीं होना है, आपको प्रतिशोध नहीं लेना है, बिना सब कुछ किए, बिना सब कुछ किए भी आप क्या कर सकते हो, जीत सकते हो, ठीक है, आपकी जो बैटल है वो जीत सकते हो, किसकी मदद से, नॉन वायलेंस, अहिंसा की मदद से। एक चीज ध्यान रखना, सत्याग्रह में दो चीजों पर बहुत ज्यादा फोकस किया गया है, ट्रुथ और नॉन वायलेंस पे, ठीक है। तो अगर आप ट्रुथ के साथ हो, अगर आप सच के साथ हो, ठीक है, तो, तो आपको क्या करना है, वायलेंस का तो इस्तेमाल करना ही नहीं है, नॉन वायलेंस पे फोकस करना है। और नॉन वायलेंस से कैसे जीतोगे आप, ठीक है, by appealing to the conscience of the oppressor. Oppressor मतलब क्या है, जो अत्याचारी है ना, जो गलत कर रहा है, आपको क्या करना है, आपको बस उस अत्याचारी को यह एहसास दिलवाना है कि भाई तू गलत कर रहा है, ठीक है, तू गलत कर रहा है। फिर क्या होगा, फिर अल्टीमेटली जिस दिन सामने वाला जो ऑपरेसर है उसके आत्मा को ऐसा एहसास हो गया ना कि हाँ यार मैंने गलत किया है, तो उस दिन क्या होगा, उस दिन आप ऑटोमेटिकली, क्योंकि उसने गिल्ट अपनी एक्सेप्ट कर ली ना, तो ऑटोमेटिकली आप जीत जाओगे। Truth is bound to triumph, ठीक है, सच की विजय होती ही होती है, समझ लेना इस चीज को। तो बाय, uh, कैसे जीतेंगे, by appealing to the conscience of the oppressor, people including the oppressor had to be persuaded to see the truth instead of being forced to accept the truth through the use of violence. Violence का इस्तेमाल करके आप लोगों को डरा के, धमका के, लोगों के बारे में कुछ बोल के अगर सच को मनाने की कोशिश करोगे ना, सच को बताने की कोशिश करोगे, वो गलत है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको जो गलत कर रहा है उसकी, उसे एहसास दिला दो कि तूने गलत किया, ठीक है। तो ऑपरेसर को यह एहसास दिला दो उसने गलत किया है, ठीक, automatically the truth is triumph to, the truth is bound to triumph, मतलब सच की विजय होगी ही होगी, ठीक है। अब अगर आपको यहाँ गोल गोल रानी कितना कितना पानी लगा, ठीक है, मतलब अगर ऐसा लगा कि सर फिलोसफी क्या थी, तो मैं आपको एक बार बहुत सिंप्लीफाई कर देता हूँ, चलो ठीक है। मतलब ये देखो वो मुन्ना भाई एमबीबीएस वाली मूवी देखी है ना, उससे रिलेट होती है चीजें, ठीक है। अब अगर आपको ये एक्सपेरिमेंट्स है, अ, कहाँ कहाँ सत्याग्रह के, अ, मतलब कह सकते हैं ना कि ये तो आइडिया था, ये प्रोडक्ट था, इस प्रोडक्ट को कहाँ कहाँ पे टेस्ट किया गया वो आपको बताता हूँ। उसके पहले एक बार शॉर्ट में हम पूरा आइडिया ऑफ सत्याग्रह समझ लेते हैं। मैंने आपको बहुत अलग अलग पर्सपेक्टिव्स दे दिए, डिटेल दे दी।
सिंपल सा समझते हैं, what do you understand by the idea of satyagraha? तो after returning from South Africa, ठीक है, uh, महात्मा गांधी ने वहां पे भी रेसिस्ट रिजीम को के अगेंस्ट में आवाज उठाई थी with a noble tool of satyagraha. What is the idea of satyagraha? तो सत्याग्रह का ये आइडिया है, if you are fighting for the truth, ठीक है, if you are fighting against the injustice, ठीक है, if you are fighting for the cause of truth, तब क्या होगा, then you are not required to use violence in any form. Simple सी चीज, आपको वायलेंस पे विश्वास नहीं रखना है, ठीक है। What you are required to do, ठीक है, without seeking any vengeance, without being aggressive, what you are required to do, you are required to appeal to the conscience of the oppressor. आप जो अत्याचार कर रहा है, गलत कर रहा है, उसकी अंतरात्मा को यह एहसास दिला दो कि आपने गलत किया है सर, ठीक है, आपने गलत किया है। आप जब सामने वालों को यह एहसास दिलवा देते हो कि उसने गलत किया है, ठीक है, अगर आप सही हो तो, अगर आप सही हो तो आपको लड़ना नहीं है, आपको सामने वालों को एहसास दिलाना है, ठीक है। तो you are required to go with the, you are required to go with the truth, ठीक है, you are required to appeal to the conscience of the oppressor, and in this way, ठीक है, one day the truth is going to be win, ठीक है, truth is going to triumph, ठीक है, यहाँ पे ट्रुथ की जो सच है, सच की विजय होगी ही होगी। ये आइडिया है किसका, सत्याग्रह का। Experiments of satyagraha in India, कहां कहां सत्याग्रह को एक्सपेरिमेंट किया गया, तो जैसे चंपारण, सबसे पहले बिहार में अगर हम बात करें, पुरानी बुक्स में 1916 लिखा है, ठीक है, सही कर लेना, 1917 जो है, तो इन 1917 ही travel to Champaran in Bihar to inspire the peasants to struggle against the oppressive plantation system. यहाँ पे क्या है, कहानी थोड़ी सी बता देता हूँ कि जो पीजेंट्स थे, ठीक है, वो क्या करते थे, इंडिगो नील की खेती करते थे। ब्रिटिशर्स ने मना बोल दिया आज से खेती बंद, ठीक है, खेती तो बंद कर देंगे, लेकिन हमारी जो जमीनें हैं जो बंजर हो गई नील की खेती करते करते, अब आप अचानक से बोलते रहो कि अब खेती बंद, तो हमारे ऊपर, हमारे तो बहुत बड़े लॉस हो गए, पीजेंट्स ने बोला, पीजेंट्स ने कंपनसेशन मांगा ब्रिटिशर्स से, तो peasants were fighting for the truth. आया समझ में? पीजेंट्स जो थे वो they were fighting against the injustice. तो महात्मा गांधी ने यहाँ पे मूवमेंट को लीड किया, उन्होंने बोल दिया कोई ब्रिटिशर्स से हल्ला हो हल्ला नहीं करना, चिल्ला चोट नहीं करना है, हम बस ब्रिटिशर्स से अपनी डिमांड रखेंगे, सत्याग्रह नॉन वायलेंस पीसफुली रखेंगे और ब्रिटिशर्स को हमारी बात मानना पड़ेगी। और वो सक्सेसफुल भी होते हैं, वो सक्सेसफुल भी होते हैं। तो इस तरह से पहला एक्सपेरिमेंट जो था सत्याग्रह का, चंपारण बिहार 1917, ये मैप पे आएंगे सारी चीजें, मैप में मैं अलग से प्लॉट करवाऊंगा, लाइव सेशन में हम प्लॉट कर लेंगे, ठीक है, बाकी मैं बताता चल रहा हूं, अभी ध्यान रखना। फिर क्या है, दूसरा जो एग्जाम्पल है वो कहां है, खेदा गुजरात 1917, उसी साल में जिस देखोगे ही organised the satyagraha to support the peasants of Kheda district of Gujarat. यहां क्या हुआ था, तो 1917 में जैसे देखोगे affected by the crop failure, a plague epidemic, ठीक है, the peasants of Kheda could not pay the revenue. अब वहां पे आप जो खेदा है गुजरात में, वहां के जो पीजेंट्स थे तो वो क्रॉप फेलियर हो गया, एपिडेमिक है, महामारी है, खाने की कमी है, तो वहां के पीजेंट्स रेवेन्यू नहीं दे पाएंगे गवर्नमेंट को, लेकिन गवर्नमेंट बोल रही थी कि रेवेन्यू दो। तो यहाँ पे महात्मा गांधी ने एक और सत्याग्रह ऑर्गेनाइज किया, और यही महात्मा गांधी को कौन मिलते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो leader emerge from the Kheda movement, ठीक। तो यहाँ पे जैसे अगर आप देखेंगे तो पीजेंट्स के लिए महात्मा गांधी खड़े होते हैं again with the same tool same weapon of satyagraha. और फिर उस तरह से क्या होता है कि खेदा पीजेंट्स जो है यहाँ पे भी जीतते हैं, ठीक है, and were demanding that revenue collection be relaxed, और रिलैक्सेशन मिलता है। तो ये सेकंड टाइम थी किस चीज की, ट्रुथ की। अगला
अहमदाबाद गुजरात, अहमदाबाद गुजरात में जिस देखोगे तो 1917 हो गया, 18 क्रोनोलॉजी में 17 17 18 ऐसे 1918 गुजरात में फिर एक्सपेरिमेंट किया जाता है, मतलब अहमदाबाद गुजरात में फिर एक्सपेरिमेंट किया जाता है सत्याग्रह के वेपन का। वेपन कहना भी अपने आप में गलत है, वो तो क्या है, वो एक टूल है, ठीक है, एक वे ऑफ लाइफ है। अब जैसे देखोगे तो 1918 में Mahatma Gandhi went to Ahmedabad to organise a satyagraha movement among the cotton mill worker. यहां जो कॉटन मिल वर्कर थे, और देखो सच सच होता है, ठीक है, वो आप ऑपरेसर आपके ब्रिटिशर्स थे, कहां पे, चंपारण में और खेदा में। यहां ऑपरेसर कौन है पता है, यहां इंडियंस ही है। तो जो कॉटन मिल ओनर थे ना, कॉटन मिल ओनर जो है, तो कॉटन मिल ओनर और वर्कर्स के बीच में क्या था, एक तरह से इश्यूज डेवलप हुए थे। अब यहाँ कॉटन मिल वर्कर्स के सपोर्ट में महात्मा गांधी जाते हैं अहमदाबाद में 1918 में, और यहाँ पे भी सत्याग्रह के प्रिंसिपल्स को साथ रखते हुए प्रोटेस्ट करते हैं और जीतते हैं। तो इस तरह से तीन जगह जो एक्सपेरिमेंट हुआ, खेदा, अहमदाबाद और चंपारण, ये तीनों मैंने आपको बता दिया। आइडिया ऑफ सत्याग्रह क्या है वो मैंने आपको
बता दिया, समझा दिया। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको चीजें यहां तक समझ में आई है। नेक्स्ट वीडियो में अब हम स्टोरी लाइन पे वापस आ जाएंगे, मतलब जैसे जो हमारी स्टोरी लाइन चल रही है ना कि नेशनल मूवमेंट का सर नेशनलिज्म कैसे डेवलप हो रहा है, तो आपने First World War देख लिया। First World War के बाद में जो बड़ा चेंज आया कि नए लीडर नए आइडिया के साथ में आए, तो नए लीडर नए आइडिया समझ में आ गए आपको, महात्मा गांधी, ठीक है। अब रॉलेट एक्ट जो है, तो नेशन वाइड जो पहला, मतलब ये तो अभी रीजनल स्पेसिफिक है, ठीक है। अब रीजन स्पेसिफिक कैसे थे कि चंपारण में था सत्या सत्याग्रह जो था, चंपारण में, खेदा में, अहमदाबाद में। अब नेशन वाइड जो एक बड़ा मूवमेंट प्लान करा सत्याग्रह, ठीक है, तो वो रॉलेट सत्याग्रह था। रॉलेट एक्ट क्या था, वो सारी चीजें आपको नेक्स्ट वीडियो में क्लियर हो जाएगी। जलियांवाला बाग खिलाफत इशू, तो अच्छा टॉपिक है वो, स्टोरी लाइन जो हमारी पूरी वहां पे अलाइन हो जाएगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं। Together we can, we will. Thank you, thank you very much.